Hi everyone, welcome back to our channel. मेरी पूरी कुक स्पॉट फैमिली, आप सभी स्वस्थ रहें, सुरक्षित रहें और खूब खुश रहें। हर दिन की तरह आज भी यही विश मेरी है। आज का व्लॉग क्या है, एक तो ये कि क्या शुरू करूं। <laughs> गुप्ता जी की ड्यूटी बाहर में है तो सुबह ही चले गए थे। जब शुभम स्कूल गया है सात बजे, उसके पहले ही छः बजे वो बाहर स्टेशन में ड्यूटी के लिए गए। अब मैं और शुभम हैं, और जब हम माँ बेटे रहते हैं तो हमारा एक ये रहता है कि LUNCH में हम लोग कुछ शॉर्टकट सा बना ले, one pot meal, और फिर रात में पूरा खाना बन जाएगा। क्योंकि जब वो ड्यूटी से आएंगे रात के खाने के लिए तो तीन लोग तो कम से कम खाने के लिए रहें, तब तीन चार वैरायटी बना सको, दाल रोटी सब्जी। और वैसे कभी-कभी मैं सब्जी रोटी भी बना लेती हूँ, ऐसा नहीं कि one pot meal ही हमेशा बने, मैं और शुभम रहें। तो आज लौकी की रेसिपी होगी जो कि टेस्टी और हेल्दी होती है, शुभम भी शौक से खा लेता है, तो फिर अच्छा लगता है बनाने में। उसमें कुछ सब्जियां भी मिक्स कर लूँगी one pot meal में। और एक ख़ास बात, ये देखो बालियाँ ऑक्सीडाइज्ड हैं, वाइट छोटी छोटी सी मोतियाँ हैं और छोटे छोटे से नग लगे हैं, बड़ी प्यारी सी हैं, डेलिकेट सी हैं। मुझे ऐसे रिंग्स पहनना पसंद है। किसी ने gift किया है, बताओ किसने gift किया है, guess करना। दो gift किए हैं, जिस दिन से वो gift मिली है तो अब से वो बालियाँ भी पहनी मैंने, उस दिन साड़ी पहनी थी तो बाली पहनी थी ना बड़ी वाली, और एक ये दोनों गिफ्टेड हैं, पहली बार मिले हैं जिन्होंने दिया है, तो किसने दिया है <laughs> guess करके बताना। तब से मैं बड़े शौक से पहन रही हूँ इनको। आज कुर्ती पहनी इसलिए ये छोटी वाली पहनी है, और दो तीन बार अभी साड़ी पहनी है तो मैंने वही वाली सेम बालियाँ पहनी थी। सही जवाब जिसका होगा उसका नाम मैं अनाउंस करूँगी वीडियो में, ठीक है। डेली की तरह ही सुबह शुभम का LUNCH बॉक्स बना, वो नाश्ता करके टिफ़िन लेके गया। फिर सुबह वाले सारे काम वाम करके मेरा नहाना पूजा हुआ है और अब मैं खाने की तैयारी कर रही हूँ। एक लौकी थी पतली सी, बीजे बिल्कुल भी नहीं है, एकदम सॉफ्ट सी लौकी है। जब भी पुलाव बनाना होता है तो ऐसी ही लौकी लेते हैं हम, एक भी बीजा निकालना नहीं हुआ होता है ना कई बार बिना बीजे वाली लौकी, वैसी एकदम नरम रहती है। अगर बीजे वाली है तो बीजे हटा करके फिर वो सॉफ्ट वाला पार्ट पूरा कद्दूकस कर लेती हूँ। तो अब मैंने सारी तैयारी करी है, प्याज, लहसुन, अदरक, हरी मिर्ची और टमाटर। अब मैं पुलाव बनाने वाली हूँ। आज का पुलाव बनाने वाली हूँ मैं इस triply stainless steel pressure cooker में। ये pressure cooker the Indus Valley का है। ये 4.5 लीटर आउटर लिड कुकर है। The Indus Valley brand का कोई भी प्रोडक्ट परचेज करते वक्त यदि आप मेरा कोड ABHILASHAGUPTA यूज़ करते हैं तो आपको मिलता है 12% का एक्स्ट्रा डिस्काउंट। लेकिन याद रखिएगा ये डिस्काउंट आपको सिर्फ इनकी वेबसाइट पर ही एप्लीकेबल है।
अब कुकर में तेल डाल करके गरम करने के लिए रखा है। तीन से चार चम्मच जितना तेल गरम हुआ। जीरा, लौंग, दालचीनी और छोटी इलायची, बड़ी इलायची, तेज़ पत्ता, खड़े मसाले जो भी आप पसंद करते हैं डालें। इसके बाद लहसुन बारीक कटी हुई डाल करके फ्राई कर ली। फिर हरी मिर्ची और प्याज भी डाल दिया। दो मीडियम साइज़ की प्याज ली है और दो से तीन हरी मिर्ची और प्याज को हल्का सा भून लेंगे। बस यहाँ पर प्याज भुन रही है, आँच को मैंने धीमी कर लिया है। अब साथ ही मैं यहाँ पर गाजर और न्यूट्रेला भी डालने वाली हूँ, सोया बड़ी। यहाँ पर मैंने अदरक कद्दूकस किया हुआ और टमाटर ये डाला है पहले। फिर यहाँ पर ये गाजर बारीक कटी हुई है और जो न्यूट्रेला है सोया बड़ी, ये मैंने भिगो के निचोड़ करके पानी से फिर डाली है, तो एकदम सॉफ्ट हो जाती है ना। अब इसे भूनने के बाद हल्दी पाउडर, एक छोटी चम्मच धनिया पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर और आधा से थोड़ा कम ही ये होममेड गरम मसाला, बस इतने ही ड्राई मसाले डाले हैं। इसके बाद नमक स्वाद के अनुसार डाला है। सबको डाल के मिक्स कर लेंगे। न्यूट्रेला गाजर अच्छे से भुन जाएगी ड्राई मसालों के साथ में, टमाटर सॉफ्ट हो जाएं, सब अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और ये कद्दूकस किया हुआ लौकी पूरा, ये करीब दो कप से ज़्यादा ही है लौकी ना, कद्दूकस किया हुआ, लेकिन एकदम सॉफ्ट हो जाएगा पकने के बाद, क्वांटिटी कम हो जाएगी। बच्चों को लौकी खिलाने का ये बहुत ही बढ़िया सा तरीका है, उन्हें पुलाव समझ के खाते हैं, उन्हें पता भी नहीं चलने वाला कि इसमें लौकी है। अब इन सबको मिक्स करने के बाद मैंने लिड लगा दी है, आँच को धीमी कर लिया है। एक विसिल आने तक इसको पका लेंगे। तब तक यहाँ से खड़े मसालों की मसालदानी हटा लूँगी मैं, और मसाले मैंने डाल ही दिए हैं, सिर्फ चावल ही डालने हैं अब, तो ये सब मसाले हटा दिए। एक विसिल इतनी ही देर में बन गई क्योंकि वो पहले ही से भाप से गर्म हो जाते हैं ना कुकर। पानी भी ले लेंगे क्योंकि अब जब कुकर खुलेगा तो पानी डालने का काम है। और चावल चावल मैंने पहले ही धो के रखे हुए हैं। बस यहाँ पर मैंने कुकर खोला है, एक सीटी लगाई थी। इसके बाद पूरे टमाटर सॉफ्ट हो चुके हैं, लौकी पक चुकी है सारे मसालों के साथ में। ये भीगे हुए चावल हैं, धुल करके रखे थे मैंने शुरुआत से ही, जब काम करने लग रही ना किचन में, तो पहले ही मैंने चावल धो के रखे थे और न्यूट्रेला भिगो दी थी। अभी कटा हुआ धनिया पत्ता डाला, फिर से गैस ऑन किया क्योंकि पहले बंद कर दी थी ना, अभी गैस ऑन किया था। और चावल डाल करके मिक्स कर लिया, अच्छे से भून लिया। हरा धनिया की बहुत अच्छा टेस्ट आता है, मैं अक्सर ही डालती हूँ, पहले थोड़ा, बाद में हम डालेंगे। और पानी डाला, ये करीब एक कप चावल हैं तो दो कप पानी डालती हूँ मैं, उतना ही डाला है। लौकी पहले ही पका ली हमने, गाजर और न्यूट्रेला सोया बड़ी, ये मैंने मिनी चंक्स डाले हैं सोया बड़ी के, इसलिए वो छोटे छोटे से हैं। इस पुलाव में आप मटर भी डाल सकते हो।
कुकर जैसे ही बंद किया तो गैस का सिलेंडर आया, भैया आए थे सिलेंडर देने तो बस सिलेंडर निकाल के लाई थी जो बाहर बालकनी में रखा था और भरा हुआ रख करके गए हैं वो। गैस बंद कर दिया, एक सीटी आई थी, दूसरी आने ही वाली थी कि पहले ही बंद कर दिया। पूरी स्टीम निकलने के बाद ही कुकर खोलूँगी मैं, तब तक मैंने यहाँ पर सैलड के लिए खीरा काट लिए हैं। ये मलाई जो मैंने कल वीडियो में दिखाया था बर्तनों वाला कि ये मैंने मलाई निकाल के रखी है स्टॉक पॉट में, तो इस घी बना रही हूँ मैं, क्योंकि मैंने तो बहुत बार घी की रेसिपी शेयर की है, लेकिन कुछ न्यू व्यूवर्स हैं उनका यही कमेंट है कि आप घी कैसे बनाती हैं, मलाई कैसे फेंटती हैं, फिर उसका PANEER कैसे बनाती हैं, तो वही मैं फिर दिखा रही हूँ, क्योंकि न्यू मेंबर्स हैं उनको न्यू वीडियो में ही चाहिए होती है रेसिपी। यहाँ पर मैंने मलाई फेंटी है, थोड़ा थोड़ा पानी डालती गई हूँ, पानी निकाल लिया दूसरे बर्तन में, यानी वो उसका छाछ नहीं कह सकते क्योंकि इसमें मैंने दही नहीं डाली है। अब मैं मलाई में दही डालकर नहीं रखती हूँ, ओनली मलाई रहती है। बस पानी डाल करके निकाल लिया वो पानी और बाकी जो मक्खन था उसे गर्म करने रखा। बहुत फेना सा रहता है, बिल्कुल भी आंच को तेज़ नहीं करना चाहिए जब घी गर्म करते हैं। यहाँ पर कुकर खोल कर देखेंगे, वाह, बहुत अच्छी खुशबू आ रही है और एकदम परफेक्ट पुलाव तैयार हुआ है। कटा हुआ धनिया पत्ता डाल करके मिक्स कर दिया, एकदम खिला खिला बिखरा हुआ और सॉफ्ट से चावल। ऐसे ही पुलाव मुझे पसंद है। मैंने रेगुलर वाला राइस यूज़ किया जो हम डेली यूज़ करते हैं, आप इसमें बासमती राइस का यूज़ कर सकते हैं। मुझे टेस्ट वाइज यही चावल पसंद है। और प्लेटिंग आज थोड़ी डिफरेंट है और ये कटोरी के ऊपर छोटी कटोरी जो रखी ना वो हटाई तो इस पर दही डाला है, क्योंकि पुलाव तहरी के साथ दही बहुत अच्छा लगता है। और इसके ऊपर डाला घी, क्योंकि पुलाव खिचड़ी तहरी दही तो चाहिए और घी भी चाहिए। और दही के ऊपर जीरा पाउडर, नमक जीरा वाला मसाला और कटा हुआ धनिया पत्ता और सैलेड प्लेट रेडी। इतना टेस्टी है कि सच में मज़ा ही आ जाता है। एक तो मतलब ये रहता है कि जब शॉर्टकट रसोई करनी है तो ये जल्दी बन जाता है और सब्जियां अपनी पसंद से मनपसंद डाल दो बढ़िया, जैसे मैंने डाला है न्यूट्रेला डाली थी, गाजर, आप मटर डाल सकते हो, आप इसमें छोटे छोटे से गोभी भी डाल सकते हो। लौकी जो है वो पूरी मिक्स हो जाती है केवल, इतना अच्छा काम है। और मलाई को मैंने एकदम धीमी आंच करके रखा था। ये देखो जैसे ही वो मक्खन गर्म हो रहा है ना, बस फिर शुरू शुरू में पहले फेना फेना सा रहता है, फिर जैसे जैसे वो पकने लगता है ना, फिर घी नज़र आने लगता है इस तरीके से। और जो मलाई का मतलब वाइट वाइट सा जो पार्ट दिख रहा है ना बटर मिल्क का, वो धीरे धीरे फिर कलर चेंज होते होते लाइट ब्राउन फिर डार्क ब्राउन, इस तरीके से ये पूरा घी सेपरेट हो जाता है, पूरी मलाई पक जाती है। यहाँ पर मैंने इंडक्शन बंद कर दिया है। इतना तेज़ गर्म है ना वो बर्तन, और घी, घी का बर्तन वैसे भी बिल्कुल ऐसे खौलता हुआ सा रहता है, तो वो थोड़ी देर गर्म रहता है बर्तन तो भी वो अच्छे से पक जाता है, वो ब्राउन हो जाता है।
यहाँ पर मैंने चुटकी भर हल्दी और चुटकी भर नमक डाला है। ये बहुत ही शानदार टिप होती है घी के लिए। हाँ, वो बात अलग है कि ये नमक वाला है तो व्रत में यूज़ नहीं होता है, इसलिए मैं इस घी को अलग रखूँगी, परफेक्ट। लेकिन इससे कलर और टेक्सचर बहुत अच्छा आता है डेली यूज़ में खाने के लिए, जैसे चाहिए वो घी दानेदार आता है और एकदम हल्का सा जो येलोइश कलर आता है वो बहुत अच्छा लगता है। जब ये ठंडा हो जाएगा ना घी, तब एकदम दानेदार और हल्का सा पीला सा रहता है। और स्वाद तो खैर घर के घी का है। बस इसको मैंने यहाँ पर एक बर्तन में छान लिया है। गरम घी है तो ये जो भी माइक्रोसेफ बोल हो ग्लास वे, उसमें ही हमेशा ट्रांसफ़र करना चाहिए। अगर आप गरम गरम घी किसी भी कांच के बर्तन में डाल दें तो क्रैक हो जाता है, लेकिन चूँकि वो माइक्रोवेव सेफ़ होते हैं वो ही यूज़ हो पाते हैं। तो मैंने इसमें घी छाना है। कलर अभी लाइट लग रहा है, वो जब जम जाएगा ना तब बहुत सुंदर घी एकदम मार्केट जैसा लगता है घी। और यहाँ घी का बर्तन है खाली, पूरा निकाल लिया था चम्मच से। और ये जो बटर मिल्क है बड़े बर्तन में, जो मतलब इससे मैंने पानी निकाला था मलाई का, और छोटे वाले बर्तन में फ्रेश मिल्क है। तो अब एक बर्तन में मैंने ये डाल दिया जो हमने मलाई से निकाला था पानी, और अब मैंने डाला है दो ग्लास दूध। दो ग्लास दूध अच्छा वाला, जैसे फ्रिज से निकाल के जो मैं रात में बॉईल करती हूँ। दो ग्लास दूध ज़रूर डालती हूँ मैं इस पानी में। जब इसे गर्म करते हैं, जैसे ही गर्म होता है तो फटना शुरू हो जाता है, क्योंकि मलाई का जो पानी था, जो पानी डाल डाल करके मैंने मलाई फेंटी थी, वो मलाई वाला पानी प्लस दो ग्लास अच्छा वाला दूध फट जाता है पूरा पूरा PANEER ऊपर आ गया। ये देखो इस तरीके से वो समझ में आ जाता है कि अब PANEER रेडी हो गया है। पानी पूरा अलग हो जाता है, पानी का कलर भी हल्का सा लाइट सा कलर रहेगा और पूरी जो PANEER है वो ऊपर रहेगी। अब इसे हम छानेंगे तो मैंने एक बर्तन रखा है नीचे बड़ा सा, और इसके ऊपर रखी है जाली, और ये PANEER मेकर, PANEER मेकर के अंदर डाला रुमाल। इसका मैंने सेपरेट ये रुमाल बना ही लिया है PANEER के लिए, इसीलिए इसी PANEER मेकर के अंदर ही फोल्ड करके रख देती हूँ मैं, धुलने के बाद अलग से धुलती हूँ इसको। और अब ये जो हमने PANEER बनाई है इसको छान लेंगे। कपड़े में मैंने छान रही हूँ तो जितना भी PANEER है वो पूरा कपड़े में रहेगा एक गांठ जैसा, लेकिन PANEER मेकर में रखेंगे तो शेप पूरा राउंड रहेगा और जो पानी है जितना भी वो सारा का सारा उस छेद बने हुए ना होल, उससे पूरा पानी निकल जाता है। किसी भी ड्रेन बास्केट में ऐसे रख लो ना, पूरा पानी झड़ के निथर जाएगा नीचे वाले बर्तन में। हल्का सा ऊपर से जैसे जैसे प्रेस करते जाएंगे पानी और तेज़ स्पीड में निकल जाएगा पूरा। और एकदम ड्राई करना है अच्छे से, जैसे ही जब लगे कि हाँ पूरा पानी निकल गया है, बस उसको पकड़ के यहाँ पर एक प्लेट है, रहती है PANEER मेकर में, उसे लगा देते हैं और एकदम टाइट हो जाता है वो, प्रेस करता है वो प्लेट जो है ना ऊपर से। सारा पानी निकल गया, PANEER रेडी। और नीचे जो पानी रखा है उसका आप जो चाहे यूज़ करो, आटा गूँथो, दाल में डालो, चावल में डालो, कढ़ी में डालो, अपनी इच्छा से उस पानी का कोई भी कुकिंग में इस्तेमाल कर सकती हैं, क्योंकि ना उसमें नींबू है ना विनेगर है, उस पानी में कुछ भी नहीं है और ना ही मैंने दही डाली है। तो ये PANEER रेडी हो गया मलाई से और घी निकल गया। कहने को शॉर्टकट रसोई हुई है। <laughs> क्या बनाया है खाने में, सिर्फ पुलाव, लेकिन जो मैं लगी थी सुबह से, अभी मतलब पुलाव बना, फिर अभी घी बनाया, एक एक काम मैं अपना आराम आराम से इत्मीनान से करती हूँ। एक बज गया था मुझे ये पूरा करते करते निपटते, और सारा काम होने के बाद फिर सारे बर्तन ये तो मुझे धुलने ही हैं, चाहे वो घी के हों तो घी के तो छोड़ने के सवाल ही नहीं है, वैसे भी हो तो मेरी आदत में है। और कुकर में ही चावल बंद रखा हुआ है, गर्म रहेगा तो इसीलिए। और यहाँ पर PANEER को मैं फ्रिज में रख दूँगी, घी जब ठंडा हो जाएगा उसके बाद उसे डब्बे में पलटूँगी। आज का वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा और मुझे कमेंट ज़रूर करिएगा।